kajari Teej vrat सुहागिन महिलाएं अपने पति और संतान की लंबी उम्र और अच्छी स्वास्थ्य के लिए रखती हैं। सभी स्त्रियों और कन्याओं पर Teej माता का आशीर्वाद हमेशा यूं ही बना रहे और सदा खुश रहें। और आप सभी को हमारी तरफ से kajari Teej यानी सातुड़ी Teej की ढेर सारी शुभकामनाएं। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी और भी जानकारी आपको मिलती रहे। हर हर महादेव दोस्तों, साल 2023 में kajari Teej कब है और साथ ही जानेंगे पूजा विधि और शुभ मुहूर्त और kajari Teej vrat रखने के नियम। kajari Teej को कजलिया Teej, सातुड़ी Teej, badi Teej, बुढ़ी Teej आदि कई नामों से भी जाना जाता है। अब जानते हैं साल 2023 में kajari Teej vrat की तारीख और शुभ मुहूर्त और kajari Teej vrat का महत्व। भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि को kajari Teej vrat रखा जाता है। इस व्रत में शिव जी और माता पार्वती की और नीमड़ी माता की पूजा की जाती है। सुहागिनें अपने पति की लंबी उम्र और संतान की खुशहाली और परिवार के सुख के लिए इस दिन व्रत रखती है। आइए जानते हैं साल 2023 में kajari Teej vrat की डेट, मुहूर्त और महत्व। इस साल kajari Teej 2 सितंबर 2023 को मनाई जाएगी। kajari Teej में स्त्रियां शिव शक्ति की पूजा कर नीमड़ी माता की आराधना करती हैं। उत्तर भारतीय राज्यों, विशेषकर मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में महिलाओं Teej उत्सव बहुत धूमधाम से मनाती हैं। पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि 1 सितंबर 2023 को रात ग्यारह बजकर पचास मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 2 सितंबर 2023 को रात आठ बजकर उनतालीस मिनट पर इसका समापन होगा। इस साल kajari Teej पर पूजा करने के लिए दो शुभ मुहूर्त हैं। kajari Teej 2 सितंबर को सुबह सात बजकर सत्तावन मिनट से सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट और रात नौ बजकर पैंतालीस मिनट से रात ग्यारह बजकर बारह मिनट तक पूजा के लिए शुभ मुहूर्त रहेगा। इस टाइम पूजा कर सकते हैं। pauranik Katha के अनुसार kajari Teej vrat सबसे पहले माता पार्वती ने रखा था। इस व्रत को करने से जीवन में प्रेम और समृद्धि बनी रहती है। साथ ही कुंवारी लड़कियों को मनचाहा वर प्राप्त होता है। मान्यता है इस व्रत के प्रताप से वैवाहिक जीवन के क्लेश दूर होता है, साथ ही संतान और परिवार की खुशहाली का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन झूला झूलना भी काफी अच्छा माना जाता है। इस दिन रात में चांद की पूजा भी की जाती है। हाथ में गेहूं के दाने और चांदी की अंगूठी और जल लेकर चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है। आइए अब जान लेते हैं पूजा विधि।
एक छोटा सा मिट्टी का तालाब बनाकर उसमें जल भरकर उसके पास में नीमड़ी की डाली लगा देना और पास में एक दीपक जला देना। एक थाली में रोली मोली कुंकू काजल सातु नींबू ककड़ी जो भी पूजा का सामान होता है वह सब रख लेना चाहिए। और Teej के दिन सोलह सिंगार करे और लाल कलर ही पहने और इसके बाद ही पूजा करना चाहिए। kajari Teej vrat नियम। नंबर एक, तालाब के अंदर दीपक के उजाले में नींबू ककड़ी नीम की डाली सत्तू आदि देखें। इसके बाद चंद्रमा को अर्घ दें। नंबर दो, kajari Teej पर जौ, गेहूं, चने और चावल के सत्तू बनाए जाते हैं और रात में चांद की पूजा करने के बाद ही भोजन करना चाहिए। नंबर तीन, इस दिन गायों की विशेष रूप से पूजा की जाती है। आटे की सात लोइयां बनाकर उन पर घी गुड़ रखकर गाय को खिलाना चाहिए। ऐसा करने से घर में सुख शांति आती है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।